Hello friends, welcome to my channel Kriti craft. मैं कृति सिन्हा आज मैं फिर आ गई हूँ कुछ नए DIYs के साथ, कुछ नए Decoration के साथ। तो आइए जानते हैं इसे कैसे बनाते हैं। सबसे पहले मैंने एक एमडीएफ बोर्ड लिया था। आप चाहें तो हार्ड कार्डबोर्ड की शीट भी ले सकते हैं। जो भी मुझे डिजाइन चाहिए थे वो मैंने डिजाइन इसमें ड्रॉ कर लिए हैं। उसके बाद मैंने लिया है Acrylic paint. तो सेंटर पे मैंने जो भी डिजाइन मेरे दिमाग में थे तो वैसे ही मैंने उस कलर के मैं पेंट यहाँ पर कर लूंगी। तो ये ऐसा DIY है जो कार में हम लोग सभी लगाना पसंद करते हैं। तो अभी तक आप समझ चुके होंगे कि ये मैं क्या बना रही हूँ। तो इसीलिए मैंने वही सोचा कि कुछ पॉजिटिव वाइब्स जिससे आए वैसे ही DIYs मैं कुछ करूंगी। जो बैक साइड में पेंट मैंने चॉक ब्लू कलर में किया है, मगर इसका टेक्सचर थोड़ा सा अलग करने के लिए मैंने ब्रश से सिर्फ simply dab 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 करके ही एक अलग टेक्सचर आ गया था। तो इस तरीके से मैंने पेंट कर लिया था। अब बारी आती है इसे टेसल्स बनाने की। नीचे जो हैंग होने के लिए टेसल्स बनेंगे उसे बनाने के लिए मैंने ये तीन कलर के ऊन ले लिए हैं और जिसको मैंने तीनों कलर से मैंने ऊन निकाल लिए थे एक और इसको अप्रॉक्स मैंने ट्वेंटी टाइम्स इसमें राउंड राउंड रिपीट किया था। और तीनों के होने के बाद ये twenty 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 sixty round approx हो गया था। तो इस तरीके से मैंने ऊपर भी बांध दिया था। जैसे टेसल सिंपली बनते हैं ना वैसे ही बनाना है। तो इसको ऊपर से बांध देने के बाद फिर मैंने उसको निकाल लिया और उसको सीजर से कट कर लिया था। और बीच में एक बार और धागा लेके इसको हम बांधते हैं ताकि ये अच्छी तरीके से बिल्कुल भी नहीं निकले। और ये टेसल्स ऐसे ही बनता है। तो मैंने सिंपल टेसल्स बनाए हैं, ज़्यादा कुछ भी नहीं किया था। एक्चुअली मेरी आवाज़ आप लोग को भारी लग रही होगी, थोड़ी अलग लग रही होगी, उसके लिए बहुत सारी सॉरी, क्योंकि मेरी थोड़ी तबीयत सही नहीं है, that's why आवाज़ थोड़ी अलग लग रही है। अब बीच में मैंने फिर से एक ऊन लिया और उसमें से नि, निकाल लिया है सेंटर से और एक मोती लेके उसमें मैंने वैसे ही बांध दिया है। ऊपर के हैंगिंग के लिए भी मैंने वही चीज किया है, ऊन लेके और ऊपर एक मोती डाल के हैंग के लिए बन चुका है। और पेंटिंग सूखने के बाद ये बहुत ज़रूरी होता है कि आपको varnish लगाना। ये varnish लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि तभी पेंट आपको परमानेंट हो जाते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज पेंट निकलने के चांसेस होते हैं। और varnish सूख जाने के बाद ही आगे कोई काम कीजिएगा। फिर मैंने ले लिया है मोती चेन, जो कि मेरे पास बहुत सारे कलर की है। तो मैंने वैसे ही कलर, जो जो कलर की मैंने पेंट किए थे वैसे वैसे कलर के ही मैंने ये मोती चेन को स्टिक कर लिया है। तो इसके लिए सबसे पहले जैसे जैसे आपको लगाना है, जिस डिजाइन में लगाना है फेविकोल को, उसी डायरेक्शन में पहले चला लीजिएगा और उसके ऊपर ट्रेस उसको करना होता है। That's it, उससे ज्यादा और कुछ भी नहीं करना है।
और फिर मैंने कुछ हाफ़ पर्ल मोती, हाफ़ पर्ल लिए हैं, सॉरी, और उसको भी मैंने व्हाइट की जगह पे मैंने उसको वहीं पे लगाया है। और सेंटर पे भी लाइट ब्लू था तो लाइट ब्लू का ही मोती चेन मैंने यूज़ किया है, फिर डार्क ब्लू। इस तरीके से मेरा एक तरफ़ का तो डिज़ाइन हो गया है रेडी। बट इसमें ये तो खुद एक पॉजिटिव होता ही है और कुछ थॉट्स भी अगर उसमें ऐड ऑन हो जाएँ तो वो एक और भी अच्छा लगता है। जब भी हम पढ़ते हैं तो हमें बहुत अच्छा लगता है। तो इसलिए मैंने सिंपल सा ये छोटा सा था, दस बार सिंपल सा मैंने गुड वाइब्स ओनली ही लिखा है। तो ये देखिए लास्ट फाइनली मैंने पीछे भी वैसे ही हाफ़ पर्ल मैंने लगा दिया था। वीडियो में आगे भी बने रहिए क्योंकि नेक्स्ट वीडियोस ही और भी diy जो है बहुत ही खूबसूरत बनने वाली है। तो प्लीज़ जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो please do subscribe my channel, like, comment and share. Comment करके बताइएगा आपको मेरे वीडियोज कैसे लग रहे हैं। इसे बनाने के लिए फिर से मैंने एक एमडीएफ बोर्ड ही लिया है, आप चाहें तो हार्ड कार्डबोर्ड भी ले सकते हैं। तो जो इसमें भी मैंने जैसे फर्स्ट वाले में था कि जो ड्रॉ करना था मैंने ड्रॉ कर लिया था और कलर भी वैसे ही पेंट मैंने acrylic paint ही यूज किया है, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएँगे। अगर आप चाहते हैं लेना बाई करना तो आपको उसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूँगी, तो जो वहाँ से आप परचेज कर सकते हैं। तो जो भी मुझे डिजाइन चाहिए थे मैंने वैसे ही वैसे वो डिजाइन मैंने ड्रॉ कर लिए थे। पेंट करने के बाद थोड़ा देर उसको सूखने देंगे और उसी तरीके से जो मैंने पहले बताया था कि varnish यूज करना बहुत ज़रूरी है, तो आगे और पीछे जो भी मुझे डिजाइन चाहिए थे वो मैंने कर लिया था और उसके बाद फिर मैंने varnish भी अप्लाई कर लिया था। और फिर मैंने लिया था लिप्पन कोन। ये lippan art के थ्रू ही मैं ये डिजाइन बनाने वाली हूँ। तो मैंने लिप्पन कोन लिया और वैसे ही जो गणपति जी का आपने देखा ही था कि मैंने ड्रॉ किया था, तो वही डिजाइन मैंने उसमें भी ट्रेस कर लिया था। इसमें एक टिप्स यही मैं देना चाहूंगी कि लिप्पन सिंपली एक ही शेप के होते हैं, जैसे एक कोन जैसे मेहंदी जैसे चलाते हैं वैसे पतला चल रहा है तो वैसे ही चलेगा, नहीं। इसमें मैंने देखा कि आप कहीं पर मोटा किया है कहीं पर पतला किया है, तो जहां पर आपको मोटा करना है ना तो थोड़ा कोन को आपको प्रेस करना पड़ेगा, तो अपने आप थोड़ा ज्यादा को ये जो भी उसमें डला होता है ना तो वो निकलने लगता है। और फिर आप अपने हाथ को लूज छोड़ते हैं वैसे ही तो वो पतला निकलने लगता है। तो इस तरीके से आप आ, मोटा स्टार्टिंग का है और उसके बाद थोड़ा थोड़ा पतला होता जाता है। तो अगर आप प्रैक्टिस करेंगे ना तो हो जाता है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि नहीं होगा। तो वैसे ही मैंने इसमें चारों तरफ से हाफ पर्ल मैंने लगा दिया है और इसमें गोल्डन कलर की पेंट भी कर दी है। बैक साइड में भी फिर मैंने वैसे ही किया है, जो भी डिजाइन चाहिए था मैंने वैसे वैसे कर लिया है। ये डिजाइन आपके ऊपर है कि आप क्या करना चाहते हैं।
फिर से मैंने हाफ़ पर्ल लिया है, इसके चारों तरफ़ मैंने हाफ़ पर्ल इस तरीके से ही मैंने लगा लिया था। इस तरीके से दोनों तरफ़ मैंने डिजाइन्स बना दिए हैं, बट अभी भी मैं इसमें कुछ करना चाह रही थी तो ये देखिए मैंने फेविकॉल को फिर वैसे ही चला लिया है जो भी मुझे चाहिए था। तो आपको दिख ही रहा होगा कि ये मैं क्या बनाने वाली हूँ। तो हाँ, मैं ये ओम लिख रही हूँ। तो पहले मैंने फेविकॉल वैसे ही चला लिए हैं और फिर मैंने लिया है stone chain. तो stone chain को भी वैसे ही पहले मेजर कर लेंगे। मैंने मेजर नहीं किया था, उसके बाद कट किया तो थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा था, मगर आप पहले मेजर कर लीजिएगा, उसके बाद फिर उसको कट करके फिर स्टिक कीजिएगा। तो इस तरीके से जहां जहां फेविकॉल लगा होगा वो ऑटोमेटिक अपने आप ही चिपकता चला जाता है। तो और फेविकॉल ऐसा है कि वो आराम से चिपक भी जाता है, निकलता नहीं है जल्दी। तो बस अच्छे फेविकॉल होने चाहिए, फेविकॉल एम आर, जिसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डाल दूंगी, आप देख लीजिएगा। तो सब कुछ जो भी यूज हो रहा है उसके सारे लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। तो ये मैंने दो लेयर लगाया था stone chain के, तो इस तरीके से वो थोड़ा हाईलाइट हो रहा था। अब इसको हैंग करने के लिए मैंने इसमें होल किए हैं, तो इस तरीके से मैंने होल कर लिया था, वो बड़ी आसानी से हो भी गया था। तो ऊपर भी मैंने तोरण बॉल और मोती की हेल्प से मैंने हैंग बना लिया था। और नीचे के लिए हैंगिंग या लटकन कह सकते हैं, उसके लिए मैंने भी एक फैब्रिक मोती लिया और मोती लेके फाइव कलर के मैंने इस तरीके से मैंने इसमें स्टिक सुई धागे की हेल्प से ही होल करके उसमें बना लिया था। ये हो गया है फाइनल लुक तैयार। तो प्लीज मेरे चैनल को Subscribe कीजिए, लाइक, कमेंट और share करना बिल्कुल ना भूलें। और कमेंट करने के जरूर बताइए कि आपको मेरे वीडियोस कैसे लग रहे हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye and enjoy my video.